Hello members, welcome back to own channel StockMarket Funda में। अब देखो आज मार्केट अनुमान डेफिनेटली थे यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन था कि सर क्या सस्टेन करेगा। देखो ये सभी चीजें बताऊँगा आज क्या हुआ है, क्या ये ब्रेकडाउन हो चुका है और इंपॉर्टेंट LATEST NEWS क्या है इसराइल की वार के बारे में, वो सभी चीजें बताऊँगा। एंड कोई आखिरी आपकी क्वेरी रह जाती है तो डेफिनेटली कॉमेंट कर देना, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो सबसे पहला पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि मंडे को अगर मार्केट गिरता है तो कितना हो सकता है। सेंसेक्स 400 पॉइंट का मुझे फॉल दिखाई दे रहा था, तो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। आप अगर आप देखोगे यहाँ पे मैंने, अ, क्लोजिंग बेसिस पे मेंशन किया है करीब साढ़े चार बजे के सेंसेक्स यहाँ पे 483 पॉइंट्स, यानी कि जो मैंने अनुमान लगाया था कि भाई point seven point eight percent Nifty या सेंसेक्स फॉल करता हुआ दिखाई दे सकते हैं, उतना ही मार्केट में फॉल आता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। आप यहाँ पे डेफिनेटली देख सकते हैं point seven two point eight Nifty fall करता हुआ दिखाई दिया। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे है पता है? प्रॉब्लम है मिड कैप्स के अंदर। मिड कैप्स करीब करीब डेढ़ परसेंट अप्रोक्सीमेटली फॉल करते हुए दिखाई दिया, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक है कि भाई मिड कैप ने सस्टेन नहीं किया, ये रिकवर तो किया था देखो पाँच मिनट के चार्ट के अंदर, लेकिन सस्टेन नहीं किया। तो मैं आपको बताऊँगा कि अभी क्या हो सकता है, तो वीडियो अंत तक देखते रहेगा, ठीक है। चलिए सबसे पहला पॉइंट आ जाता है। सी पहले ये समझो कि वार का स्टेटस क्या है, तो कि वार और भी इंटेंसिफाई होती हुई दिखाई दी है। देखो होता क्या है कि अगर यहाँ पे कोई भी एक रिलेशन होते हैं, अब मान लो सडनली वार छिड़ जाती है, तो रिलेशन में जो भी आप एक दूसरे को देते हैं, जैसे कि इसराइल दे रहा था वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, फूड सप्लाई करता हुआ दिखाई दे रहा था गाजा को पहले, वो अभी पूरा कट कर दिया है, ठीक है। तो ये डेफिनेटली बात है, ये कट होने ही वाला था कि भाई अब मैं कोई मदद नहीं करने वाला वगैरह वगैरह, ठीक है। तो वार अभी भी है और माना जा रहा है शायद और इंटेंसिफाई हो सकती है। तो जब तक ये russia ukraine का जो स्टेटस था ना, कंटिन्यूअसली, अ, मिसाइल पे मिसाइल छोड़ना, दो दिन छोड़ के वापस मिसाइल करते, ऐसा भी वापस आपको फ्यूचर में दिखाई दे सकते हैं। मैं कंफर्म नहीं बोलूँगा, लेकिन चांसेस पूरे के पूरे हैं, ठीक है। तो ये और भी इंटेंसिफाई आपको होती हुई दिखाई दी है। इसकी वजह से आप बोल सकते हैं कि भाई निफ्टी या मिड कैप्स आपको रिकवर किए तो जरूर थे, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाए हैं, ठीक है। अब देखो उससे ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट कहां पे आया, तो कि हम लोगों ने यस्टरडे बताया था कि भाई अदानी पोर्ट जो इसका इसराइल का है, ठीक है, अरफी, आ, हाइफा, हाइफा पोर्ट, ठीक है, तो वो ज्यादा इंपैक्ट होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पे जो अनुमान था कि चार पांच परसेंट गिर सकते हैं, उतना ही यहाँ पे अदानी पोर्ट गिरता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। लेकिन और बड़ी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। सी समझो बात को, यहाँ पे मैं कर देता हूं ये वाला। देखो आज कौन सबसे ज्यादा गिरा है, तो कि उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक सबसे ज्यादा गिरा है, bank of Maharashtra, UCO bank, IOB, central bank, यानी कि जो पीएसयू बैंक से जहां पे रैली आती हुई दिखाई दी वो सबसे पहले फॉल किया। अब रिटेल निवेशक एक बात ध्यान से सुनना जो मैं बोलने वाला हूं, ये कोई नहीं समझाएगा आप लोगों को, ठीक है।
हमेशा ये याद रखो कि अगर मान लो कोई बड़ी नेगेटिव न्यूज आती है, जैसे कि russia ukraine वार, अभी इसराइल की वार या कोविड या कोई भी ऐसी हाई लेवल न्यूज जो मार्केट को नेगेटिव इंपैक्ट करती है, तो बड़े प्लेयर्स पता है क्या करते हैं, जो हाई बीटा स्टॉक्स होते हैं, जो फास्ट भागते हैं, जो ऑलरेडी 70-80% रन कर चुके हैं या उससे ज्यादा, तो वहां पे सबसे पहले प्रॉफिट बुकिंग आती है। ठीक है, अब आप सभी जानते हैं कि हुडको अभी बहुत भाग रहा था, आईओबी बहुत भाग रहा था, central bank, bank of Maharashtra, PSU banks बहुत भाग रहे थे। तो अब वहीं पे देखना, वहीं पे सबसे ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग है। जैसे कि मैं हुडको मैंने दिखा नहीं, लेकिन एक बार हुडको देख लेता हूं कहां पे है। सी, हुडको भी 5% फॉल करता हुआ दिखाई दिया। ये भी आप देखोगे एक टाइम पे 57 का स्टॉक था, 95 तक गया। तो ये जो सभी स्टॉक्स आपको दिखाई दे रहे हैं वहां पे पहले प्रॉफिट बुकिंग आती है। तो अगर कोई मुझे रिटेल निवेशक पूछता है कि सर मैंने रिसेंटली कोई बाय किया है, हाई बीटा स्टॉक है और शॉर्ट टर्म में यानी कि 2-3 महीने में या एक महीने में स्टॉक 40-50% रन कर चुका है, 2-3 महीने में पकड़ लो, ठीक है, तो वहां पे आपको प्रॉफिट बुकिंग का पहले सोचना है। देखो प्रॉफिट बुकिंग आए कि नहीं है वो 2 नंबर की बात है, लेकिन आपको पहले सोचना है, क्योंकि अगर आपका शॉर्ट टर्म का व्यू हुआ 2-3 दिन का या 4 दिन का, तो आप स्टक हो सकते हैं वो भी टॉप लेवल से। आई बात समझ में? तो ये चीजें आप लोगों को प्रॉपर ध्यान में होनी चाहिए, माइंड में होनी चाहिए, क्योंकि ये कितने गिरेंगे उसका कोई गारंटी नहीं होती। क्लियर? चलिए, तो शॉर्ट एंड सिंपल में पीएसयू बैंक्स में सबसे ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग है, फिर जीएमआर इंफ्रा जो एयरपोर्ट रिलेटेड बिजनेस होते हैं, डेफिनेटली प्रॉब्लम है कि भाई एयरपोर्ट में टूर्स एंड ट्रैवल्स कम हो जाता है तो फ्लाइट्स भी कम हो जाती है, फ्लाइट्स कैंसिल हो जाती है, इसकी वजह से इनको भी इंपैक्ट पड़ेगा। अदानी पावर इनडायरेक्टली आप बोल सकते हैं कि भाई अदानी ग्रुप को इंपैक्ट पड़ा है, और अदानी पावर भी थोड़ा रन किया था तो उसको भी इंपैक्ट पड़ा है। अदानी पोर्ट आप देखोगे वो भी एक बार देख लेते हैं, अदानी पोर्ट यहाँ पे सी, अदानी पोर्ट का स्टॉक भी आपको यहाँ पे करीब करीब 5% फॉल करता हुआ दिखाई दिया। तो ये अंदाजा था ही कि यहाँ पे फॉल होता हुआ दिखाई दे सकता है। ओके, अगली बात आ जाती है कि सर एफआई ने कितनी सेलिंग की है, तो करीब 1000 करोड़ की सेलिंग की है, जो बड़ा फिगर नहीं है, यानी कि डरने की अभी शायद based on the FI data बात तो नहीं है। हालांकि एफआई की सेलिंग स्टिल ऑन है, कंटिन्यू है, लेकिन इतनी ज्यादा नहीं थी जिस तरह से न्यूज आ रही है। अब देखो आगे क्या हो सकता है, अब ये समझना माना जा रहा है। हालांकि यहां पे आप देखोगे क्वेश्चंस आते हुए दिखाई दे कि सर क्रूड ऑयल ऊपर जा सकता है। देखो ये जो आपको क्रूड ऑयल दिखाई दे रहा है ना, मेन जो सप्लायर आपको दिखाई दे रहा है क्रूड ऑयल के, वो रशिया हो गया, यहाँ पे ये दूसरे हो गए, और इसराइल जैसे भी है, ठीक है। अब रशिया की वजह से जो वार हुई थी उसकी वजह से सैंक्शन लगे थे यूएस मार्केट ने, तो क्रूड ऑयल कैसे भागा था। अब वैसे ही क्रूड ऑयल में आपको यहाँ पे मोमेंटम आती हुई दिखाई दी है। तो हमेशा याद रखो कि जो भी कंट्रीज हो जाते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे रशिया जैसी हो जाती है, अगर वार में कनेक्ट हो जाती है तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस डेफिनेटली बढ़ते हैं। अब वो सस्टेन करेंगे कि नहीं वो 2 नंबर की बात है, लेकिन ये बढ़ते हैं। तो अगर पूछे कि सर क्या यहाँ पे ये, अ, सौ डॉलर को ब्रेक कर सकता है। हालांकि आपको यहाँ पे पता नहीं चलेगा सोलह सौ डॉलर है कि नहीं, लेकिन सौ डॉलर को ब्रेक कर सकते हैं कि नहीं, तो माना जा रहा है कि यहाँ पे सौ डॉलर तक नहीं जाएगा, ठीक है। अभी जो पुल बैक आपको आता हुआ दिखाई दिया है वो टेम्पररी पुल बैक है और चांसेस है सौ डॉलर नहीं जाएगा। लेकिन एक बात रिटेल निवेशक ये भी ध्यान में रख लेना कि अगर इस बार सौ डॉलर के ऊपर चला गया क्रूड ऑयल, ठीक है, तो चांसेस हाई है कि निफ्टी में बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और निफ्टी शायद उन्नीस दो सौ भी ब्रेक कर सकता है। मैं उन्नीस पाँच सौ की बात नहीं करूंगा, उन्नीस दो सौ की बात करूंगा, तो ये बात ध्यान में जरूर रखिएगा, ठीक है। क्रूड ऑयल भी एक नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है आने वाले टाइम के अंदर। अब देखो यहाँ पे सी इसराइल, यहाँ देखोगे करीब करीब हजार यहाँ पे फ्लाइट्स कैंसिल हो चुके हैं, तो जैसे कि मैंने बोला इंडिगो जैसे स्टॉक्स इंपैक्ट होते हुए दिखाई दे सकते हैं। प्रॉब्लम पता है कहाँ पे आती है और स्टॉक्स में, तो कि यहाँ पे जो जी ट्वेंटी सबमिट हुआ था, ये आप I am sure आप लोगों ने सभी लोगों ने न्यूज़ सुन ली होगी कि जी ट्वेंटी सबमिट में आ, आ, एक आयरन कॉरिडोर बनाने की कोशिश बात की गई थी कि हम लोग आ, रेलवे बनाएंगे या पोर्ट्स यहाँ पे बंदरगाह है वो कनेक्ट करेंगे, मल्टीपल राउट्स यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट इजी हो जाएगा, तो वो सभी चीज़ें करेंगे। तो इसकी वजह से रेल स्टॉक्स को बेनिफिट हो सकता था और इसराइल का पोर्ट यानी कि अदानी पोर्ट जैसे स्टॉक को बेनिफिट हो सकता था। तो ये सभी बेनिफिटेड यहाँ पे साइड पे चले गए हैं। तो अगर आप रेलवे स्टॉक्स भी देखने जैसी यहाँ पे रेलवे स्टॉक्स, आरवीएनएल स्टॉक्स भी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करते हुए दिखाई दिया। मुझे किसी ने पूछा था कि sir RVNL stocks gap down open हुआ है या IRFC stock gap down open हुआ है, क्या पुल बैक किया है तो मैं यहाँ पे एंट्री कर लूं? नहीं, हमेशा याद रखो पुल बैक अगर गैप डाउन ओपन होता है बेस्ड ऑन the news, एक पुल बैक तो आता जरूर है, ध्यान से समझना जो बोल रहा हूं, एक पुल बैक आता है। लेकिन मैं हमेशा हमारे रिटेल निवेशक को बोलता हूं कि भाई तीन बजे देखो, ढाई बजे तीन बजे देखो, अगर वो सस्टेन करता है पुल बैक तो पॉजिटिव, अगर नहीं करता तो वो गया स्टॉक, वो प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हो गया, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे आरवीएनएल का स्टॉक गैप डाउन ओपन हुआ जरूर, पुल बैक भी किया। अब मान लो आप यहाँ पे एंट्री कर लेते तो ठीक है, 164 पे एंट्री करते तो स्टॉक ने क्लोजिंग दी 161 के आसपास, तो फंस गए, ठीक है, बिना बात के फंस गए, वो भी intraday में, वो भी आप 2-3% का लॉस लेके बैठे। तो हमेशा याद रखो कि अगर कोई भी नेगेटिव न्यूज आती है, पहले तो पुल बैक में खरीदो ही मत, at least end of the day का वेट करो, ठीक है, एंड ऑफ द डे का वेट करो कि वो पुल बैक करता है तो सस्टेन करता है कि नहीं करता, ठीक है। भले चांद पे जाना है उसको जाने दो, लेकिन पुल बैक सस्टेन करेगा कि नहीं वो वेट करो, क्योंकि आप फंस जाओगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि intraday में 4% नीचे होता है, फिर वो चला जाता है 8% पॉजिटिव मॉर्निंग में 12 बजे तक, फिर स्टॉक डे क्लोज होते होते वो स्टॉक सीधा नीचे आ जाते हैं, वापस डे लो के आसपास आने की कोशिश करता है, फिर आप फंस जाते हैं। क्लियर? तो ये चीजें हमेशा याद रखना कि पुल बैक में नेगेटिव न्यूज आती है तो फर्स्ट पुल बैक में कभी मत खरीदना, पहले देखो सस्टेन करता है कि नहीं, एज सिंपल एज that. तो अगर आप पूछे कि आरवीएनएल इरकॉन अभी कोई एंट्री पॉसिबल है, तो थोड़ा वेट कर लो, बेवकूफ़ी हरकतें नहीं करना है, सस्टेन करने दो। और अगर पूछे सर सस्टेन का मीनिंग क्या होता है, तो ये जो आपको आज का फॉल दिखाई दिया, तो आज का जो हाई होता है वो सस्टेनेबल लेवल होता है। यानी कि मान लो आरवीएनएल का 166.25 लेवल है, स्टॉक क्लोजिंग दिया 160 पे, अगर स्टॉक में दम होगा या बड़े प्लेयर्स में दम होगा कि भाई मुझे और ऊपर लेके जाना है, तो वो आज का हाई जरूर तोड़ेंगे। ठीक है भाई, मान लो वार हो जाए या कुछ भी हो जाए या कोई खड्डे में गिर जाए, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। आपको सिर्फ ये देखना है क्या 166.25, अ, क्लोजिंग बेसिस पे मार्केट क्लोज होने पे अगर ये लेवल टूट जाता है ऊपर के लेवल पे 167, 168, अगर वहां पे कहीं पे क्लोजिंग आती है या उससे ऊपर, तो पॉजिटिव हो जाएगा, फिर ये लाइफ टाइम हाई को भी क्रॉस कर लेगा आरवीएनएल का स्टॉक। लेकिन अगर वो नहीं टूटा तो हाई चांसेस है कि वापस आरवीएनएल का स्टॉक 140, 120 तक आ सकता है। आई बात समझ में? तो ये चीजें आप लोगों को गांठ बांध लेनी है, पॉइंट ध्यान में रखने जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा, लेकिन I am sure आप समझ चुके हैं। ठीक है, सेम चीज है इरकॉन के अंदर। अगर पूछे सर इरकॉन में एंट्री करनी है तो आज का हाई 138 इंपॉर्टेंट है। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग आती है या इसके ऊपर चला जाता है 130, 39, 40, 142 जो भी है बीसी लेवल्स, अगर वो क्रॉस हो जाता है तो उसके बाद ये वापस 52 हाई क्रॉस कर सकता है, लेकिन टाइम लेके कर सकते हैं। मतलब आप ये समझो 20 दिन, 25 दिन, एक महीना, 2 महीने में कर सकते हैं, लेकिन कब? जब ये लेवल टूटेगा। ठीक है, और मुझे इतने जल्दी आसार नहीं दिखाई दे रहे लेवल टूटने के। ठीक है, ओके, होप ये चीजें समझ में आ चुकी है। चलिए अब देखो एक आखिरी चीज बताना चाहूंगा मिड कैप्स के बारे में, लेकिन एक और चीज सुन लो कि अगर कोई रिटेल में से कंफ्यूज होता है कि सर आप बोले कि 140 ब्रेक करेगा उसके बाद ये 52 हाई जा सकता है, वो तो आज नहीं तो कल भी जाएगा, या 2 साल या 5 साल के बाद जाएगा तो जरूर, तो आपकी बात आज नहीं तो कल सही होगी। मैं सही के बात नहीं कर रहा हूं, देखो आप कंफ्यूज मत होना, मैं सिर्फ ये बोल रहा हूं कि अगर आपका व्यू शॉर्ट टर्म है, 2 महीने 4 महीने, ठीक है, तो मैं इतना बोलना चाहूंगा कि अगर ये 138 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो थोड़ा एक सेटिस्फेक्शन आता है कि भाई ये 1 2 3 महीने के अंदर, विद इन अ 3 months के अंदर ये वापस 52 हाई क्रॉस कर लेगा। वरना फिर क्या होगा, अगर ये इतना जल्दी 138 ब्रेक नहीं हुआ तो फिर ये टाइम लेके हाई ब्रेक करेगा, टाइम लेके यानी कि 6 महीने, साल भर, 2 साल भर के लिए हाई ब्रेक करेगा। ठीक है, तो कम से कम आने वाले 3 दिन या 4 दिन के अंदर इसको हाई ब्रेक जरूर करना होगा, अगर नहीं करता तो फिर तकलीफ हो जाएगी। ठीक है, ओके, बात करते हैं यहाँ पे मिड कैप्स के बारे में। मिड कैप्स कहां तक जा सकता है? अब देखो मिड कैप्स के इंपॉर्टेंट लेवल्स यहां पे है, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे है। अगर ये टूटा, जो बहुत नजदीक है, अगर ये टूटा तो फिर ये यहाँ पे मिड कैप्स जा सकता है नीचे, और अगर मिड कैप्स गया तो भाई निफ्टी को भी लेके डूब सकता है। ये हाई प्रायोरिटी है, हाई चांसेस है।
ठीक है, हालांकि निफ्टी उन्नीस पाँच सौ ब्रेक नहीं किया, हम लोग देखेंगे dow jones की मोमेंटम कैसी रहती है, dow jones स्टेबल ओपन हुआ है, लेकिन देखते हैं यहाँ पे मिड कैप्स कहाँ पे जाते हैं। मिड कैप्स एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे है एंड अगर सपोर्ट के लेवल्स की एग्जैक्टली बात करने जाए तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। फिर से मैं पहले भी बोल चुका हूँ, लेकिन सपोर्ट अगर एग्जैक्टली बोलने जाए तो 39,600 का है। ठीक है, ये ऑलमोस्ट ये सपोर्ट टच कर चुका था। तो अगर ये कल गैप डाउन ओपन हो जाता है तो फिर ये मिड कैप्स गया, फिर मिड कैप्स को भूल जाना और मिड कैप्स की जो हाई प्रायोरिटी वाले स्टॉक्स है टॉप पे चल रहे हैं, एन बी एफ सी या जो भी आपको एल एन टी फिन या भेल वाले स्टॉक्स, वो आपको थोड़े अवॉइड कर देने हैं क्योंकि फिर वहां से प्रॉफिट बुकिंग अच्छी वाली आ सकती है। ठीक है, होप ये सभी चीजें पसंद आई है, समझ में है, लॉजिक समझ में। अब देखो अगर हमारे वीडियो समझ में आ रहे हैं, लॉजिक समझ में आ रहे हैं, तो भाई वीडियो को जरूर लाइक कर देना, एक सपोर्ट बनता है आपकी तरफ से भी, ठीक है, एक सपोर्ट कर देना एंड चैनल सब्सक्राइब कर देना। एंड अगर टेलीग्राम के अंदर नहीं है तो आप यहाँ पे जरूर जाके जुड़ सकते हैं। देखो मैंने मॉर्निंग में आपको यहाँ पे ब्रेकडाउन का मुझे आसार दिखे थे, तो मैंने आपको बता दिया था कि मार्केट में रेजिस्टेंस ऊपर के लेवल से दिखाई दे रहा है, क्या ये ब्रेकडाउन करेगा कि नहीं, वो मैंने सवाल पूछा था। हालांकि हम लोगों ने आ, हमारे जो पर्सनल मेंबर्स होते हैं उनको बताया था कि भाई यहाँ पे मुझे फॉल दिखाई दे रहा है, ठीक है, मुझे फॉल दिखाई दे रहा है। थोड़ा आप ये समझो आधा ही घंटा लेट हुआ, लेकिन वो फॉल जरूर आया, उसके बाद वापस ये डीलो के आसपास जाता हुआ दिखाई दिया। तो ऐसे अगर आपको यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर सीखना है तो हमारा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, मतलब whatsapp group ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे लिंक से Demat Account open कर सकते हैं। आप दूसरी डिटेल भी यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में चेकआउट कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।